हेलो होटेलियर्स, कैसे आप सब लोग दोस्तों। यह हमारे वीडियो सीरीज़ का पार्ट सिक्स है दोस्तों। तो अगर आपने पहले पार्ट पाँच पार्ट नहीं देखे हैं ना, तो पहले जाके वो देखो। यह हमारे मेनू प्रिपरेशन का पार्ट है दोस्तों। इसमें मैं आपको बताऊंगा मेनू को यूज़ किया जाता है एज अ कंट्रोल टूल की तरह, तो कौन-कौन से पॉइंट पे किया जाता है वो ध्यान में देखिएगा दोस्तों। तो बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। तो इसमें लिखा सिर्फ इतना है कि menu is not only selection of item, मतलब मेनू का मतलब ये नहीं रहता कि सिलेक्शन ऑफ आइटम हो गया जो कि प्रेजेंट किया जाता है गेस्ट को रिटर्न फॉर्म में, इसको एज अ कंट्रोल टूल की तरह भी यूज़ किया जाता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। अब आता है मेनू स्पेसिफिकेशन। तो आप सबको पता है कंट्रोल टूल मतलब कैसे, मेनू स्पेसिफिकेशन जो डिस्क्राइब किया जाता है इन्फॉर्मेशन या फिर डिस्क्रिप्शन रहता है जो मेनू पे, उसमें कोई फॉरेन लैंग्वेज हो गया या फिर other special type of cooking process हो गया, तो वो मेनू के स्पेसिफिकेशन को उसमें दिखाता है दोस्तों। तो ये ध्यान में रखिएगा, वो एज अ कंट्रोल टूल की तरह ही काम करता है कि वो उसको कंट्रोल, मतलब जितना गेस्ट से कम्युनिकेशन हो उसको कंट्रोल करे और मेनू में ही वो सब चीज़ें उनको दिख जाए। जैसे गेस्ट को क्लियरिटी चाहिए, सिलेक्शन ऑफ सम मेनूज हो गया, कुछ भी जिसमें ग्राफिक्स हो, इलिस्ट्रेशन हो, जो मेनू को मतलब गेस्ट को जितना भी हो उतना बात कम करने से कम करना रोके दोस्तों। तो ये इसमें दिया गया है मेनू स्पेसिफिकेशन में। अब नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों मेनू कंपोजिशन। मेनू कंपोजिशन का सिंपली मतलब है ना दोस्तों कि एक वेल बैलेंस जो मेनू रहता है ना दोस्तों, वो गेस्ट को हमेशा सेटिस्फाई करता है, कभी भी उसको ओवर ईटिंग जैसा नहीं लगता है। कभी भी अगर आप मेनू प्रिपेयर कर रहे हो ना, तो मेनू कंपोजिशन हमेशा ध्यान में रखा करो, क्योंकि एक वेल बैलेंस मेनू बनाने के वजह से गेस्ट ने कुछ लाइट फूड खा लिया, फिर उसके बाद कुछ हैवी फूड खा लिया, तो वो बैलेंस बना रहेगा। तो ये हमेशा ध्यान में रखना ज़रूरी है। तो इसमें भी एज अ कंट्रोल टूल की काम की तरह ही काम करता है कि जब मेनू हम कंपोज करते हैं तो कम आ, मतलब कंट्रोल कर लेता है, लाइट फूड और हैवी फूड को बैलेंस करके ज़्यादा फूड वेस्टेज को कंट्रोल करने का काम करता है। तो इसमें आप सबको वही मिल जाएगा जो इस, मैंने आपको अच्छे से समझाया। अब नेक्स्ट आता है मेनू इंजीनियरिंग। तो मेनू इंजीनियरिंग का मतलब क्या होता है पहले वो समझ लो। मेनू इंजीनियरिंग का मतलब होता है कि जो कि टूल्स यूज़ किया जाता है ना मॉडर्न डे में, मैनेजर्स हो गए या फिर शेफ़ हो गए, कि एनालाइज करने के लिए कि कौन सी चीज़ें प्रॉफिटेबिलिटी देती है और कौन सी डिशेस मेनू की पॉपुलैरिटी है। तो ये एनालाइज करने के लिए मेनू इंजीनियरिंग टूल का यूज़ किया जाता है। अब ये इतना इफेक्टिव क्यों रहता है, क्योंकि इसमें प्राइस हो गया, डिसीज़न हो गया, मॉडिफिकेशन हो गया, रेसिपी डिज़ाइन हो गया, ये सब दिमाग में रखते हुए मेनू इंजीनियरिंग किया जाता है दोस्तों। अब प्रेजेंट सिनेरियो यहाँ से मैं आपको पढ़ के समझाता हूँ। In the present scenario it has become powerful tool in hands of restaurant manager और शेफ के हाथ में। मतलब अभी के प्रेजेंट सिनेरियो में ना एक पावरफुल टूल हो गया है रेस्टोरेंट मैनेजर और शेफ लोग के हाथ में मेनू इंजीनियरिंग दोस्तों। अब आगे चलते हैं।
यहाँ से पढ़िए। मेनू इंजीनियरिंग एक यूनिक टूल है कंट्रोलिंग फूड कॉस्ट हो गया आउटलेट का या फिर ऑर्गेनाइजेशन का। इस प्रोसेस में इन्वॉल्व क्या रह, क्या रहता है, मेथोडिकल सेलेक्टिंग, कॉस्टिंग, प्राइसिंग और evaluating the items of prospective, sorry respective menu items दोस्तों। जो रेस्पेक्टिव मेनू है ना उनका इस सब में प्रोसेस में इन्वॉल्व रहता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। Menu engineering also provides the manager और chefs with information about menu profitability. जो मेनू इंजीनियरिंग है ना दोस्तों, वो शेफ़ को इन्फॉर्मेशन देता है कि मेनू कौन सा मेनू ज़्यादा प्रॉफिटेबल है और कौन सा मेनू ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है। और ये सब के बारे में फिर से पॉपुलैरिटी हो गया, प्रोएक्टिव प्लानिंग हो गया, रेसिपी डिज़ाइन और customer pricing decision can be made through menu engineering. तो ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों। तो इस सब में वही सब है जो आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसका कुछ लिमिटेशन भी है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि यह छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको ऐसे बहुत सारे वीडियो लेके आता रहूं hotel management के नोट से रिलेटेड दोस्तों, गाइडेंस प्लस नोट से रिलेटेड। तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। Bye bye.